बरेली से चूंकि एक बड़ी खबर हमारे पास है, अतीक की गुंडई बरेली में भी थमने का नाम नहीं ले रही। जेल के भीतर से Atique Ahmed गुंडई कर रहा है। यानी क्या ये इतना बड़ा गुंडा हो गया है कि जेल के भीतर से भी गुंडई कर सकता है? और जेल अधीक्षक यानी कि जेलर साहब डरे डरे सहमे सहमे हैं। Bareilly Jail में अतीक ने बंदी रक्षक को धमकाया है, डराया है। जेल में बंद अतीक ने बंदी रक्षक को एक बार फिर धमकाया। इसके पहले देवरिया में और अब बरेली में जेल अधीक्षक को एक गनर दिया जाएगा, उदय प्रताप मिश्रा को एक गनर दिया जाएगा। ये जेल अधीक्षक हैं, थोड़ा डरे सहमे हैं Atique Ahmed से। हालांकि Atique Ahmed बड़ा गुंडा भी हो सकता है इसलिए डरे हों, लेकिन डरने की जरूरत नहीं है। Bareilly Jail में भी एक सेक्शन पीएससी की व्यवस्था की गई है। बरेली में इसके साथ ही अतिरिक्त पीएससी की भी व्यवस्था की गई है। Bareilly Jail अधीक्षक ने सुरक्षा मांगी थी, अतीक को बरेली शिफ्ट करने पर यह सुरक्षा मांगी गई है।
नहीं, देखिए क्या समस्या है आप से मैं सुन रहा हूं, लेकिन इस प्रकार की अगर कोई समस्या है तो सरकार उसको देखेगी। और कोई इतना बड़ा अपराधी Uttar Pradesh में नहीं है जिस के डर से कोई इस प्रकार की समस्या पैदा हो।
और दीपक हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दीपक, डरे सहमे हैं जेल अधीक्षक, क्या वजह है?
देखिए राहुल, मैं आपको बता दूं, जब से Atique Ahmed को देवरिया से बरेली ट्रांसफर किया गया, कुछ ना कुछ रोज ऐसा निकल कर सामने आता है कि उसको लगता है जेलर को कि जेल में कहीं खराबी ना हो, जेल कहीं जो उन्होंने बनाई है उसको लेकर कहीं बंदियों में कोई शुबहात ना हो, किसी प्रकार की कोई अराजकता का ना माहौल पैदा यहाँ हो जाए। इस बात को लेकर जेलर ने एक पत्र भी शासन को लिखा था कि डायरेक्ट इनकी ट्रांसफर कर दिया जाए, जेल ट्रांसफर की जाए। फिलहाल जो जी Bareilly Jail ने डीएम के माध्यम से, जिलाधिकारी के माध्यम से एक पत्र शासन को भेजा कि जेल यहाँ से Bareilly Jail से Atique Ahmed को ट्रांसफर किया जाए, किसी अन्य जेल भेजा जाए, क्योंकि ये देहात एरिया में आती है और यहाँ सुरक्षा के व्यापक इंतजाम नहीं थे।
अच्छा, बरेली के जेलर ने लिखा था,
उसके बाद से एसएसपी बरेली ने एक जेलर उदय प्रताप मिश्रा को एक गनर सिक्योरिटी के लिए प्रोवाइड कराया है। दूसरी व्यवस्था उन्होंने पीएसी की की है, वहां पर सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दी गई है, जिससे कि कल कई सारे लोग अतीक से मिलने की कोशिश कर रहे थे। इस बात को लेकर थोड़ा हंगामा भी हुआ था। उसी दौरान पुलिस के पहुंचने से पहले ही वो लोग वहां से भाग गए। किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी ना हो, किसी प्रकार से अतीक का माफिया राज यहाँ ना चले, इस बात को लेकर चाक चौबंद व्यवस्थाएं की जा रही हैं। फिलहाल जेलर उदय प्रताप मिश्रा को एक गनर अलर्ट कर दिया गया और सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए जा रहे हैं। जी
यानी जेलर साहब डरे हैं और इसी डर की वजह से उन्होंने जिलाधिकारी को कहा कि Atique Ahmed की जेल बदल दीजिए, ये वो कह रहे हैं। लेकिन अभी सामान्य है, उनका डर दूर हुआ, क्योंकि वो तो जेल के अंदर है, बाहर तो है नहीं, इतना डरने की जरूरत क्या है दीपक?
देखिए देखिए, मैं आपको बता दूं, अतीक का जो खौफ है, अतीक का जो साया है, उसको लेकर जो देवरिया कांड जिस तरह से हुआ है और उससे पहले जो अतीक का इतिहास रहा है, उसको देखकर तमाम सारे लोग हैं जो फूक फूक के कदम रख रहे हैं। अभी फिलहाल अपनी जिन मांगों को पूरा होते ना देख अतीक बौखला सा गया है। अंदर से जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है, वो तमाम नाजायज मांगों की डिमांड करता है, मगर उसको किसी प्रकार से पूरा नहीं किया जा रहा है। जिस बात को लेकर वो कभी बंदी रक्षकों को हड़काता है, कभी साथ में जो कैदी बंद है उनमें से किसी को हड़काता है, मगर जो अतीक की गुंडई है उसको ना चलने दिया जाए, उसके लेकर फुल प्रूफ प्लानिंग की गई है। एसएसपी के और डीएम दोनों के सख्त निर्देश हैं, किसी प्रकार की कोई गुंडाई ना हो, ना ही किसी प्रकार की सुरक्षा व्यवस्था से खिलवाड़ हो। इसको लेकर चाक चौबंद व्यवस्थाएं की गई है। जेल के आगे पीएसी लगाकर और सुरक्षा को चाक चौबंद किया गया है। जी राहुल,
दीपक, मैं आपसे एक सवाल जानना चाहता हूं कि Bareilly Jail के अंदर और बाहर तकरीबन कितने पुलिसकर्मी होंगे, एक अंदाजा मैं जानना चाहता हूं। हालांकि ये मुश्किल हो सकता है, लेकिन अंदाजा कितने पुलिसकर्मी होंगे?
लगभग जो सुरक्षा में तैनात है, मैं पीएसी को लगाकर, जेल के कारागार के स्टाफ को लगाकर और थाना की चौकी के स्टाफ को लगाकर लगभग कम से 100 से 125 लोगों का जो स्टाफ होगा इस वक्त, जो जी 125 लोगों का।
नहीं, 125 लोग हैं, 125 लोग हमारे बहादुर पुलिसकर्मी हैं, उससे जेलर साहब डर रहे थे और जिलाधिकारी को लेटर लिख दिया। आप अपनी समस्याएं बता सकते हैं, लेकिन आप डरेंगे जब वो जेल के अंदर है, ये बड़ी शर्मनाक बात है। दीपक, फिलहाल आपने ये पूरी जानकारी दी और अहम बातें बताई, इसके लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। और वक्त यहाँ।